गाइडेंस जो है वो आपको बताती है कि अगले 18 महीने क्या आप तेजी देख रहे हैं। अब ऐसा करते हैं आशीष जी, हमारे साथ यतिन जी जुड़ चुके हैं। ब्रोकरेजेस के भी बहुत व्यूज आते हुए दिखे हैं एक्सेंचर पर और देखते हैं अगर कोई टारगेट्स वगैरह बढ़ते हुए आपको दिखते हैं हमारे फ्रंटलाइन काउंटर्स पर। ध्यान दीजिए, सितंबर और अगस्त में आपने मिड कैप IT में रैली देखी है। वैसे तो लार्ज कैप IT भी चला है, लेकिन वो तेजी ज़्यादातर सीमित रही है आपके सामने मिड कैप IT पर। यतिन जी बताइए क्या व्यूज हैं ब्रोकरेजेस के?
गुड मॉर्निंग शैल जी, नमस्कार। जहां तक कि ब्रोकरेजेस का सवाल है, तीनों ही ब्रोकरेजेस सीएलएसए, मॉर्गन स्टैनली और क्रेडिट सुइस एक्सेंचर के रिजल्ट्स को लेकर उत्साहित हैं। इनफैक्ट अगर आप सीएलएसए और मॉर्गन स्टैनली देखें तो उनका मानना यह है कि जो गाइडेंस एफ आई ट्वेंटी टू की एक्सेंचर ने दी है और जो कमेंट्री है डिमांड को लेके वो काफी मजबूत है, जो इंडियन आईटी कंपनीज पे एक पॉजिटिव रब ऑफ इफेक्ट डालेगी, यानी जो इंडियन आईटी शेयर्स हैं वो आज फोकस में रहने चाहिए तेजी की तरफ। क्रेडिट सुइस का अगर आप देखें तो उन्होंने काफी ग्रेनुलर डिटेल दी है। क्रेडिट सुइस का मानना यह है कि जो सैलरी हाइक हमने देखी है एक्सेंचर में, उसके बावजूद कंपनी का मार्जिन परफॉर्मेंस अच्छा है और उनको लगता है कि जो इंडियन आईटी कंपनीज हैं उनके लिए एक मल्टी ईयर साइकिल है ग्रोथ के लिए, और डिजिटल साइड पे आप काफी सारा काम होते हुए दिखाई देंगे एक्सेंचर की तरफ से, और इसीलिए क्रेडिट सुइस को लगता है कि इंफोसिस, टीसीएस और एचसीएल टेक ये आपके पोर्टफोलियो में होना चाहिए जहां तक कि आईटी स्पेस का सवाल है, और ये उनके प्रेफर्ड पिक्स भी हैं।
जी हाँ, तो ये तीन स्टॉक्स अगर आप देखें उनके प्रेफर्ड पिक्स हैं और तीनों पे ही पोस्ट ओपनिंग हम एक ट्रेड, और साथ ही साथ याद रखिएगा अब अक्टूबर के प्रोस्पेक्टिव से भी ऑप्शन से बातचीत करेंगे कि भाई अक्टूबर में जब नतीजे शुरू हो जाएंगे, अभी तो एसेंचर के नतीजे हैं वो एक ट्रिगर है, लेकिन वहाँ तक, वहाँ तक की तेज़ी को अगर आपको भुनाना है तो अक्टूबर के कौन से ऑप्शंस को आप कैप्चर कर सकते हैं deep out of money calls के जरिए। लेकिन एक और ट्रिगर है मार्केट में और एक कंपनी के लिए स्पेसिफिकली अगर आप देखें एबी कैपिटल, क्योंकि एबी सन लाइफ एएमसी के IPO के बारे में कुछ बारीकियां अब आशीष आपको समझाएंगे। बताइए आशीष, क्या है इस IPO की बारीकियां?
फिर कल शाम को सारी डिटेल सामने आ गई। आदित्य बिरला कैपिटल के बोर्ड ने दरअसल इनकी जो मटेरियल सब्सिडरी है Aditya Birla Sun Life AMC, उसके IPO को मंजूरी दे दी, हरी झंडी दे दी। कुल मिलाकर साढ़े अट्ठाईस लाख शेयर्स बेचे जाएंगे। यह IPO खुलेगा 29 September को, अगले हफ्ते वेनसडे को, वेनसडे तक से लेकर फ्राइडे तक खुला रहेगा 1 अक्टूबर तक। आ, प्राइस बैंड 695 से 712 रुपए का। इंटायरली एक ओएफएस होगा जिसमें कनाडा की सन लाइफ फाइनेंशियल साढ़े बारह परसेंट स्टेक और एबी कैपिटल करीब 1% स्टेक बेचेगी। वैल्यूएशंस के लिहाज से कमांड करना चाहते हैं 20,000 से साढ़े बीस हजार करोड़ रुपए के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन, और इसकी और डिटेलिंग आज सामने आएगी दोपहर 12 बजे। इस कंपनी की IPO प्रेस कॉन्फ्रेंस शेड्यूल्ड है, तो रडार पे ये और मेरे ख्याल से इसके सारे सेक्टर पीयर्स भी शायद आज रडार पे रहेंगे।
आशीष जी, एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि हम लोगों ने H D F C A M C की धमाकेदार लिस्टिंग देखी थी, गैप अप खुला काउंटर, मेरे ख्याल से ग्यारह सौ रुपये का IPO आया था और फिर पंद्रह सौ के आसपास वहाँ पर लिस्टिंग हुई। यही तेज़ी आपने आते हुए देखी है नैम इंडिया पर। आप देखिए सितंबर में नैम इंडिया आपको पौने नौ प्रतिशत ऊपर बढ़ता हुआ दिखेगा और H D F C A M C में भी लगभग आपको नौ प्रतिशत की तेज़ी दिख रही है। तो रब ऑफ बिल्कुल सही। और मेरे ख्याल से बीस पच्चीस साल से तो मैं इस एएमसी को देख रहा हूँ, बहुत बढ़िया इनके शेयर्स हैं। एक बार सन दो हज़ार आठ की बात है शायद, आपने एक इतनी बढ़िया स्कीम निकाली कि अगर तब बाज़ार टूट चुका था और किसी तरीके से एस I Ps के कॉन्फिडेंस को शोर अप करने के लिए और ये बताने के लिए कि भाई आ, लोग अपने या तो एस I P रोके रहें और जो अकलमंद लोग हैं वो नए एस I P शुरू करें, तो यहाँ पर एक इंश्योरेंस स्कीम शुरू की गई कि आप एस I P लगाइए और आपको फ्री इंश्योरेंस मिलेगी। आ, तो बहुत बढ़िया मूव था और बहुत लोग रुके भी उसमें। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से ये एएमसी पर आपको आता हुआ दिखेगा। और ये ऑफर फॉर सेल है, ये आपने बिल्कुल क्लियर जी जी।
ये पूरा ऑफर फॉर सेल है
तो इनके जो विदेशी पार्टनर हैं उनकी तरफ से बारह प्रतिशत और आदित्य बिरला ग्रुप की तरफ से
इन एक टके के आसपास। ये ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्लैरिटी आएगी, ये नेटवर्क एक्सक्लूसिव है कि इस तरह से शायद डिवाइड हो।
जी। अच्छा अच्छा, चलिए, तो अभी फ़िलहाल हमारे पास जो खबर है वो इस तरीके के ब्रेकअप की है, लेकिन एक बहुत बढ़िया और बहुत अहम आपको काउंटर जुड़ता हुआ दिखेगा IPO के जरिए सेकेंडरी मार्केट्स में। और बताइए आशीष जी, क्या क्या है आपके तरकश में आज?
ये IPO से याद आया शैल सर, एक अक्टूबर तक IPO खुला रहेगा।
हम्म।
इससे याद आया दो अक्टूबर इस बार छुट्टी जो है ना वो सैटरडे को पड़ रही है।
अरे बहुत ऐसी छुट्टियां हमारी समाप्त हो चुकी हैं और अमरीकी मार्केट से हमें एक वो रुझान लेना चाहिए कि भाई अगर वीकेंड पर छुट्टी पड़े तो मंडे ऑफ होना चाहिए।
हाँ, और नहीं वो, वो आरएचपी में क्लैरिफिकेशन है, ओएफएस के थ्रू ही वो स्टेक जाएगा। आ, कच्चा तेल कल से लेकर कल की बाजार की क्लोजिंग साढ़े तीन बजे से लेकर आज सुबह के बीच में एक डॉलर का ब्रेंट में और उछाल आ गया है। अब इसका सीधा सीधा सीधे अपस्ट्रीम ऑयल ऑयल कंपनीज को आएगा, ओएनजीसी, ऑयल इंडिया, एचओईसी को रडार रखिएगा। नीरज ने आज सुबह सीधा सौदा में कई सारी ऑयल प्रॉक्सीज पे और बेट करने की बात करी थी, तो कच्चा तेल अच्छी तेजी दिखा रहा है, शायद उसका positive rub off. Sunflag iron, Adani power, Prakash industries जैसी कंपनीज कुछ सक्सेसफुल बिडर्स सामने आए हैं जो ऑक्शन हुए थे कोल माइंस के, उनमें इनका नाम। दिलीप बिल्डकॉन, सुप्रीम कोर्ट ने अपॉइंटमेंट कंफर्म करा है कंपनी और इसका पार्टनर जो था वीपीआर माइनिंग का डेवलपर कम ऑपरेटर के तौर पे पंजाब स्टेट पावर कॉर्पोरेशन के लिए। तो बत्तीस हजार एक सौ पचास करोड़ रुपए का शायद वो पूरा कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू था टेंडर का, इस कंपनी के लिए पक्ष में जाता हुआ अच्छी खबर। इंडियन बैंक ने दो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स डिक्लेयर करें, तीन सौ चार करोड़ का बैंक का एक्सपोजर है जहां पे इनका कहना है फ्रॉड हुआ है और आरबीआई को रिपोर्ट करा गया है।
वेदांता ने कल शाम को अपडेट करा कि भाई अपने एडीआर जो हैं, वो अमेरिकन डिपॉजिटरी शेयर्स जो हैं, वो डीलिस्ट करने की ये लोग तैयारी कर रहे हैं और कंसंट्रेट करेंगे एनएसई बीएसई में जो लिस्टेड स्टॉक्स हैं उन पर। दरअसल रीजन सिंपल सा उन्होंने दिया भी है, मेंशन भी करा उस रिलीज में कि भाई वॉल्यूम्स है नहीं वहां पे और पैसा देना पड़ता है वहां पे लिस्टिंग का, तो नेट नेट फायदा नहीं हो रहा है, इसीलिए वहां पे हम लोग डीलिस्ट करने की तैयारी कर रहे हैं। पीवीआर गजब का मूव। खैर रेटिंग एजेंसी क्रिसिल ने कल पीवीआर को डाउनग्रेड कर दिया, आ, वो आउटलुक भी निगेटिव कर दिया है, तो रखेंगे इसका फाइनली प्रेशर आता है स्टॉक पे या ये मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा। और न्यूक्लियस सॉफ्टवेयर, हालांकि परसों वो अच्छा उछाल ऑलरेडी आ चुका है जब अपडेट आ गया था कि बोर्ड मीट है बाय बैक पे। दरअसल आज फ्राइडे के दिन वो बोर्ड मीट स्केड्यूल्ड है, तो उसका आउटकम अवेटेड होगा।
हम्म। चलिए, ये थी स्टॉक्स एंड न्यूज़ का क्रम, बड़ा इंटरेस्टिंग लगा आशीष।